Hello friend's, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं एक और महत्वपूर्ण जानकारी की, जो कि है पैरामेडिकल स्टाफ की न्यू वैकेंसी से संबंधित। जी हाँ दोस्तों, एमपी में पैरामेडिकल स्टाफ की न्यू वैकेंसी आ चुकी है। कौन-कौन सी पोस्टें निकली हुई हैं, अप्लाई आप कैसे करेंगे, सैलरी क्या मिलेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो सारी जानकारी वीडियो के माध्यम से हम देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं, तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस को गजराजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर मध्य प्रदेश से ये रिलीज़ हुआ था। तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ जानकारी आई है। तो फ्रेंड्स, एक बात पहले आपको क्लियर करा देता हूँ कि ये जो नोटिफिकेशन है काफ़ी पुराना है, लेकिन तेईस तारीख को ये संशोधित विज्ञप्ति सूचना जारी की गई है। कुछ पोस्टें और इसमें बढ़ा दी गई हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन-कौन सी पोस्टें यहाँ पर बढ़ा दी गई हैं, अप्लाई आप कैसे करेंगे, क्या कुछ नई जानकारी इसमें अपडेट होके आई है। तो फ्रेंड्स, पहले ही जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको दे दूं कि केवल वे ही कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने जो पैरामेडिकल कोर्सेज हैं वो गवर्नमेंट मेडिकल College से किए हुए हैं। तो पहले हम फ्रेंड्स देखते हैं कि ये कौन-कौन सी पोस्टें यहाँ पे निकली हुई हैं। तो टेक्नीशियन की आपको यहाँ पे बाईस पोस्ट मिल जाएंगी, जिसमें से पाँच पोस्ट जो है फ्रेंड्स बीस परसेंट संविदा कर्मियों के लिए आरक्षित हैं। तो इस प्रकार टोटल जो टेक्नीशियन की पोस्ट होती हैं वो सत्ताईस पोस्टें हैं। अब हम बात करेंगे वेतन की, तो अट्ठाईस हज़ार सात सौ से आपको इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये वेतनमान मिलेगा लेवल सेवन के तहत। और पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, मान्यता प्राप्त संस्था से आपका संबंधित विषय में डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। इसके बाद जो अगली पोस्ट है वो है ईसीजी टेक्नीशियन की। टोटल पोस्ट की बात करें तो पाँच पोस्टें यहाँ पे निकली हुई हैं। पांचों पोस्ट फ्रेंड्स यहाँ पे ओपन है, जिसमें से सैलरी आपकी रहेगी अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये से इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक। और बाकी पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, मान्यता प्राप्त संस्था से आपके पास ईसीजी का सर्टिफिकेट होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है वो है लैब असिस्टेंट की। ग्यारह पोस्टें यहाँ पे निकली हुई हैं, दो पोस्टें हैं आरक्षित संविदा कर्मियों के लिए। सैलरी आपको मिलेगी अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये। और पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, मान्यता प्राप्त संस्थान से आपके पास डीएमएलटी का डिप्लोमा होना चाहिए और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है वो है रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की। दस पोस्टें यहाँ पे निकली हुई हैं। यहाँ पे आरक्षण से आप देख सकते हैं कि किस कैटेगरी के कैंडिडेट को कितनी पोस्टें आरक्षित हैं। बाकी वेतन की हम बात करें तो सैलरी आपको अट्ठाईस हज़ार तीन सौ सात सौ रुपये से इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक मिलेगी। और पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और आपके पास रेडियोथेरेपी का डिप्लोमा होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल का आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है वो है रेडियोग्राफर की। सोलह पोस्टें यहाँ पर निकली हुई हैं। आपको बता दूं कि अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ आपका वेतनमान रहेगा और पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, एक्सरे का आपके पास सर्टिफिकेट या डिप्लोमा होना चाहिए और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है वो है डायलिसिस टेक्नीशियन की। ग्यारह पोस्टें यहाँ पर निकली हुई हैं। सैलरी रहेगी आपकी पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये।
पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, डायलिसिस का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है वो है प्रोस्थो टेक्नीशियन की। प्रोस्थो टेक्नीशियन की दो पोस्टें यहाँ पे निकली हुई हैं। सैलरी आपको मिलेगी पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये। पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और आर्थोटेक प्रोस्थेटिक टेक्नीशियन का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। इसी प्रकार अगली पोस्ट की बात करेंगे तो फार्मासिस्ट की आपको आठ पोस्टें यहाँ पर मिल जाएंगी। सैलरी आपकी रहेगी पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ और पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए। फार्मासिस्ट के आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए और मध्य प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में फार्मासिस्ट का आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। इसके बाद अगली पोस्ट की अगर हम बात करें तो डार्क रूम असिस्टेंट की यहाँ पे पोस्ट है, एक पोस्ट यहाँ पे निकली हुई है। सैलरी मिलेगी उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार रुपये। पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, एक्सरे का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी लैब अटेंडेंट की यहाँ पे पोस्टें भी आ चुकी हैं, ग्यारह पोस्टें यहाँ पे हैं। वेतन रहेगा आपका पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये से उनचास हज़ार रुपये तक और पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, केवल बारहवीं की इसमें मांगा गया है फ्रेंड्स। इसके बाद जो नोटिफिकेशन में संशोधित हुआ है वो यहाँ पे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का नवीन राज्य स्तरीय आरक्षण मॉडल रोस्टर के अनुसार वर्गीकरण, मतलब यहाँ पे और सारी पोस्टें यहाँ पर निकला निकाल दी गई हैं। तो चलिए जल्दी से हम चेकआउट कर लेते हैं कि कौन-कौन सी पोस्टें यहाँ पर ऐड की गई हैं। बात करेंगे एनेस्थीसिया टेक्नीशियन की तो यहाँ पे दो पोस्टें यहाँ पर निकाली गई हैं। सैलरी रहेगी अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये। ओबीसी के लिए एक पोस्ट है और जनरल के लिए एक पोस्ट है। पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, आपके पास एनेस्थीसिया का फ्रेंड्स डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। बात करेंगे अगली पोस्ट की जो कि है डायलिसिस टेक्नीशियन की। चार पोस्टें हैं, एक महिला के लिए यहाँ पे आरक्षित है जनरल से। और बाकी सैलरी की बात करें तो अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको सैलरी मिलेगी। पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और मान्यता प्राप्त संस्थान से डायलिसिस का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है वो है एक्सरे टेक्नीशियन की। चार पोस्टें हैं, सैलरी मिलेगी अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये। पीसीबी से ट्वेल्थ होना चाहिए, रेडियोग्राफर का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। इसी प्रकार अगली जो पोस्ट है वो है रेडियोग्राफर टेक्नीशियन की, रेडियोग्राफर जिसे हम बोलते हैं। दो पोस्टें यहाँ पे हैं, पीसीबी से ट्वेल्थ होना चाहिए, आपके पास संबंधित ट्रेड से डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। तो और फ्रेंड्स अगली पोस्ट की बात करें तो ओटी टेक्नीशियन की यहाँ पर पोस्ट निकाली गई है, तीन पोस्टें हैं। सैलरी मिलेगी अट्ठाईस हज़ार से सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये। आपके पास ओटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, पीसीबी से ट्वेल्थ होना चाहिए और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे वेतनमान एवं अन्य भत्ते की, तो पहले आपको फ्रेंड्स यहाँ पे नियुक्ति तीन माह के लिए की जाएगी, जिसमें आपको पारिश्रमिक वेतन दस हज़ार रुपये दिया जाएगा। तीन माह के पश्चात आपकी परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा में जितने भी कैंडिडेट उत्तीर्ण होंगे उन्हीं को यहाँ पे नियमित स्थापना के पदों में नियुक्त किया जाएगा। और सैलरी की अगर हम बात करें तो प्रथम वर्ष में आपको सत्तर प्रतिशत, द्वितीय वर्ष में अस्सी प्रतिशत और तृतीय वर्ष में नब्बे प्रतिशत राशि आपको स्टाइपेंड के रूप में दी जाएगी। परीक्षा अवधि सफलतापूर्वक पूर्ण करने पर ही वेतनमान में वेतन दिया जाना आरंभ किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आरक्षण का कुछ डिटेल में दिया हुआ है, ये आप देख लीजिएगा। फिलहाल हम बात करते हैं आवेदन शुल्क कितना लगने वाला है। तो अनारक्षित श्रेणी के जो उम्मीदवार हैं, जनरल वाले हैं, उन्हें पाँच सौ रुपये और जितने भी यहाँ पर कैंडिडेट आते हैं आरक्षित श्रेणी से तो उनको ढाई सौ रुपये फ्रेंड्स ढाई सौ रुपये निर्धारित किए जाते हैं। आवेदन शुल्क जमा करने की प्रक्रिया online State Bank of India पर जाना होगा। उसके उपरांत स्टेट में मध्य प्रदेश चुनना है, उसके उपरांत एजुकेशन चुनना होगा, उसके उपरांत गजराजा चिकित्सा महाविद्यालय चुनना होगा, जिस पर एप्लीकेशन फ़ीस कैटेगरी पर आपको अपन अपना नाम इत्यादि जानकारी भरकर भुगतान मोड पर जाना होगा। तत्पश्चात आपके द्वारा जमा की गई राशि की रसीद जनरेट होगी, जिसके कॉपी आवेदन फॉर्म के साथ संलग्न करना होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो आवेदन शुल्क है वो कहाँ से भरेगा? स्टेट बैंक कलेक्ट पर आपको जाना होगा, बैंक के माध्यम से आपका पेमेंट होगा, तभी आपका आवेदन यहाँ पे पहुँचेगा फ्रेंड्स। और बात करेंगे कि आपको जो रसीद मिलेगी, रिसीप्ट मिलेगी, वो आपको आवेदन फॉर्म के साथ संलग्न करना होगा। आवेदन पत्र के संलग्न करें, यदि रसीद प्राप्त नहीं होती है तो आवेदन पत्र पर विचार नहीं किया जाएगा एवं यात्रा भत्ता की पात्रता नहीं होगी। यहाँ पे आपको यात्रा भत्ता भी दिया जाएगा फ्रेंड्स। आयु सीमा की बात करें तो अधिकतम आयु फ्रेंड्स पैंतालीस वर्ष है आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों को, और जो भी यहाँ पे जनरल वाले हैं उनको चालीस वर्ष यहाँ पे अधिकतम आयु रहेगी। अब बात करेंगे फ्रेंड्स चयन प्रक्रिया की, तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या है कि उपरोक्त प्रक्रिया से पद भरने के बाद शेष रिक्त पदों को एमपी ऑनलाइन के माध्यम से जारी विज्ञप्ति क्रमांक पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस एवं दिनांक उनतीस छः दो हज़ार इक्कीस के अनुक्रम में आयोजित होने वाली परीक्षा उपरांत उत्तीर्ण उम्मीदवारों से भरे जाएंगे। प्रावीण्य सूची अगर आपकी तैयार किए हैं तो अगर दो अंक, दो उम्मीदवारों के समान अंक हैं तो जिनकी डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा होगी, जो बड़े हैं एज में, उनको प्राथमिकता दी जाएगी। और फ्रेंड्स, दस्तावेज सत्यापन के दौरान बारहवीं की अंक सूची में शैक्षणिक योग्यता अनुसार पीसीबी नहीं होने पर अभ्यर्थियों को अयोग्य घोषित किया जाएगा। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं आवेदन फॉर्म आप कब तक भर सकते हैं। तो सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस से आपके जो फॉर्म है वो भरना स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट है इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस शाम पाँच बजे तक। आवेदन पत्र आप कैसे भरेंगे तो संलग्न प्रपत्रानुसार आवश्यक दस्तावेजों को स्वप्रमाणित प्रतिलिपि संलग्न कर आवेदन पत्र की अंतिम तिथि तक संस्था स्तर पर करना होगा। आवेदन के साथ निम्नलिखित दस्तावेजों की प्रतियां उम्मीदवार द्वारा संलग्न किया अनिवार्य है। तो फ्रेंड्स, आपको ऑफलाइन ये फॉर्म जमा करने हैं, College में आप डाक के माध्यम से भी जमा कर सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने होंगे। डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको टेंथ की मार्कशीट, और फ्रेंड्स ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ पे लगानी होगी और आपके पास जिस भी आप कोर्स के उसके लिए अप्लाई कर रहे हैं पोस्ट के लिए तो उसका डिग्री डिप्लोमा आपको लगाना होगा, पैरामेडिकल काउंसिल का जीवित पंजीयन लगाना होगा। यहाँ पे आप अपना फ़ोटो पहचान पत्र में आधार कार्ड भी लगा सकते हैं। एक आपकी फ़ोटो रहेगी नवीन जिस पर आपकी दिनांक और नाम अंकित हो, बारहवीं की आपकी अंक सूची रहेगी। और मध्य प्रदेश के जो फ्रेंड्स यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं या आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवार हैं तो उनको अपना जाति प्रमाण पत्र यहाँ पे लगाना होगा। फ्रेंड्स बात करेंगे आगे की इन्फॉर्मेशन की, तो ये आपका फ्रेंड्स है क्या आवेदन प्रारूप है, पत्र का आवेदन पत्र का प्रारूप है। इसमें आपको सारी जानकारी अच्छे से फिल करना है। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप ये फॉर्म स्पीड पोस्ट कीजिए महाविद्यालय के लिए। तो फ्रेंड्स यही थी जानकारी आज की वीडियो में, इतना ही। अगर आपको एमपी में पैरामेडिकल की वैकेंसी, पैरामेडिकल स्टाफ की न्यू वैकेंसी संबंधित और कोई नई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।